हलो दोस्तों अरात्यारेस अकेडिमी की यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों राजस्तान करमचारी चैनबोट द्वारा आईजित है पसू परिक्षा के लिए पसू पालन समंदी अक्सर पुछे जाने वाले टोप 100 प्रस्ण है आज मैं आपको इसमें बता करती है दोस्तों परिक्षा के अंदर पसू पालन से समंदीत आपको 40-50 प्रस्ण देखने को मिलेंगे जिसमें से 20 प्रस्ण आपको इससे समंदीत देखने को मिलेंगे अक्सर पूछे जाने वाले प्रस्ण टोप 100 प्रस्ण वीबिन परिक्षाओं में पूछे के प्रस्ण अगर आपने पिछली कलासे नहीं देखिए तो आप प्लेलिस्ट में जाएए वहाँ पर आपको पसू परीचर के नाम से अलग-अलग कलासे देखने को मिल जाएंगी, फोल्डर में है वहाँ अलग-अलग तो उनको जरूर देखें, देखें यहाँ पर पहला प्रस्ण, निमनलिखित में से कौन सी भहस की सवदेशी दूदारू नसल है, वो कौन सी है, दोस्तो इसका तो राइट आंसर हो जाएगा, सवदेशी दूदारू नसल है, वो है दोस्त तो कहाँ पर है, तो दोस्तो यह हरियाना, हरियाना और दोस्तो राजस्तान में यह नसल है, यह पाई जाती है, और यह दूद उत्पादन में अग्रणी मानी जाती है, ए नमबर का उप्शन बिल्कुल सही, स्टेनोग्राफर एक्जाम 2024 में यह प्रस्त पूछा जा चुका में कितना है, ति यनि कि राजस्तान बारत के कुल बोगलक चैत्र का कितना परतिसत है, तो उसी प्रकार यह प्रस्त नहीं है, यहां पर पूचा गया है कि 2015 की पसुदन गंड़ना की अनुसार देश का कितना प्रतिशत पसुदन राजस्तान में है इसका राइट आंसर हो जाएगा 10.6 प्रतिशत यहां पर है बै नमबर का जो अप्षन है वो इसका बिल्कुल सही उतर इसमें हो जाएगा याद रखना ठीक है आगे देखिए दोस्तों यहां पर देखिए यह असिस्टेंड प्रोफेसर एक जाम में प्रतिशन पुछा जाएगा दोजाएगा 24 में तीन नमबर का प्रतिशन है इसमें देखिए सुची फस्ट को सुची सेकंड से सुमेलित करना है सुची फस्ट में पसुदन है और सुच की गोमठ नसल है बेड की दोस्तों चनोथर नसल है और बकरी की लोही नसल है तो यहां पर इस प्रैसन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो जाएगा दोस्तों 3124 अपना इसमें सही उत्तर हो जाएगा देखें यह भी असिस्टेंट प्रोफिसर एकजाम में पुछा गया प् Un Bazaar कहां पर है तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है विकानेर में कहां पर विकानेर में यहांपर ए n-number का Łopy्षन बिलकुल सिर्थर हो जाएगा वी पुछा गया प्रसन है पांच नंबर का प्रसन है और सुची सेकंड में पसु है सुमेलित करना है बहुत अच्छा प्रसन आप इसको कह सकते हैं देखिए सूर्थी किसकी नसल है तो दोस्तों सूर्थी बहस की नसल है अशिकों और मलवी गोवंस की नसल है तो यहां पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा देखिए डी डी, डी, बी, डी, बी, ए, सी, डी, बी, ए, सी, डी, बी, ए, सी अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, यानि कि डी, बी, ए, सी, बै नंबर का ओप्शन बिल्कुल सही, देखें ये भी Assistant Professor College Education 2023 में ये प्रेशन पूछा जा चुका है, और परिक्सा में दोस्तों आपको 4-5 प्रेशन तों सिर्फ वो ही देखने को मिलेंगे कि कौन से पसुकी कौन-कौन सी नसल है, ठीक है, 6 नंबर का प्रेशन है, इसमें देखें, निमन लिखित में से कौन सी बकरी की नसल है, बकरी की नसल है, दोस्तों इन में से कौन सी है, इसका राइट आंसर हो जाएगा, वो भूम कौन सी नसल होती है तो बर्बरी अभी बताया मैंने आपको पर थोड़ी तेर पहले बर्बरी हो वो सुंदर वक्री होती है जो बरत पूर स्वाइमादोपूर में पाई जाती है जख्राना है वह सरवाधिक देने वाली नसल है पक्री की लोही ये सरवातिक मास देने वाली पक्री की नसल है जमनापरी ये भी दोस्तों सरवातिक दूद देने वाली पक्री है जो पोटा बुंदी जालावाड में पाई जाती है यहां पर इसमें राइट आंसर हो जाएगा बैनमबर ऑप्शन सही बिज़ों मुख्यत है मुख्यत पुछा है तो यानि जर राइंसर हो जाएगा दक्षनी राजस्तान में दोस्तों राजस्तान का प्रमु खाद्यान मक्का है और वोशे सर्वाटिक उत्पाद्न ऊत्रप्रदेश में में राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें दे नंबर का उप्शन बिल्कुल से उतर हो जाएगा याद रखना ठीक है यह भी इस्टेटिकल ओफिस एकजाम 2023 में पुछा गया प्रेसन है आगे देखें कौन सा गोवन्स नसले अजमेरा के नाम से भी जाना जाता है अजमेरा यहां पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हुझाएं कि इसमें याद रखना और कौन-कौन से नाम है गिर्न शल्को दोस्तों काठियावाड़ी बी बोलते हैं देसान भी बोलते हैं यह भी आपको याद रखना आज मेरा मैंने आपको बताई दिया और एक रेंडा तो यहां पर से नंबर ओप्षन बिल्कुल सही वेटनरी ओफिसर एक्जाम में पुछा जा चुका है नो नंबर का प्रेशन है थार पारकर नसल के गोवन्स का उत्पत्ति इस्तल माना जाता है राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यह बाड मेर का जो माला निगावा है वो माना जाता है दोस्तों यहां पर ए नंबर का जो उप्षन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा वेटनरी ओफिसर एक्जाम 2019 में पुछा गया प्रेशन है आगे देखिए बढ़वारी नसल है यह किसकी है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यह बकरी की नसल है दोस्तों राइट आंसर इसमें से नंबर ओक्षन रहा जाएगosten यह भी वेटनरी में पुछा गया प्रेशन है अगे देखिए गया नंबर का प्रस ने सुची फष्ट को सुची सेकंड से सुमेलित करना है, सुची फष्ट में पसु है और सुची सेकंड के अंदर दोस्तों यहां पर नसल दे रखी है, दोस्तों अब यहां पर आप देख सकते हैं बेड की कौनसी नसल है, तो दोस्तों बेड की नाली नसल है, कौनसी न इसमें राइट आंसर हो जाएगा चार तीन दो एक अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा याद रखना चार् तीन दो एक यानि कि अपनी स्में एन नमबर का उप्शन उप्षन बिल्कूल साइह वेटनरी ऐफिसर एक्जाम के अंदर यह पुछा जा चुका है आगे देखे दोस्तों यहां पर एक बार फिर से बता देता हूँ बेड की नसले नाली गोवन्स की राकी उट की नाचना और बैंस की मुरा ठीक है आगे देखे बारा नंबर का प्रस्तन है निम्न कत्मों पर विचार कीजिये तथा नीचे दिये गए कोट से सई उत्तर का अपने को यहां पर चैन करना है देखे राजस्तान में प्रतिवेक्टी दुख्ट उतलब्द ता राष्टी ओचसत से अधिक है तो दोस्तों यह कथन है वो दोस्तों यहां पर बिल्कुल सत्य कथन है ठीक है याद रखने कि आगे देखें राजस्तान में ओप्रेशन फलंट 1 प्रारम MS सिर्ष निकाय थए और अपने को बताना था कि कौन्सा कतन सत्य है तो इसमें 3 ऑं के तिनो कटन है वो मित्रयों सब्सक्राइव के से वेटनरी के अंदर पूछा अप्रस्नें आगे लिए तिरह नंभर का प्रस्नें सू्ची फछ्ड में पसुधन है सूची सेकिंड में नसल अए में लेकिए कोई रपर ही है तो यहां पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा देखे दो चार एकतीन दो चार एकतीन कौन शे option में हैं यहां पर आप देख सकते हैं से नंबर का option बिल्कुल सही ये second grade में पूछा गया दोजार वाइस में थ्री हिए क्वेडग़्स्याश्यान क्वेड़े खेरी एवन लोही नसले vet ऑब क्वेड़े और लोही किसी नसले थो दोस्तों खेरी तो है बेड़े की नसले यहां तो हैं सेकंड पुछा गया प्रस्ताय विद्ख्रों दौजार वाइस में आगेückenि निम्न लिखित में से कौन सी एक गोवन्स की नसल नहीं है आपको पता चल गया होगा दोस्तों देखे जमनापरी बकरी की नसल है राइट आंसर क्या हो जाएगा यहां पे बै नंबर का उप्शन बिल्कुल सही बाकी गिर मेवाती और थार पार कर यह तीनों गायों की नसले ह ठीक है यह भी देखे सिनियर फिजिकल एजुकेशन टीचर एकजाम 2022 में पुछा गया प्रेशन है 16 नंबर का प्रेशन इसमें देखे राजस्तान राज्य के पसुपालन विभाग द्वारा गोवन्स प्रजनन हेतु गोपाल कारिकरम राज्य के 10 दक्षिन पूर्वी जिल में किस वर्स में आरब हुआ तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है 1990-1991 में यहां पर ए नंबर का जो ओप्षन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा कूटो से सही उत्तर चुनना है दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं लोही बकरी की एक नसले है तो दोस्तों बिल्कुल सही है लोही है वो बकरी की एक नसले है गुड़ा बैस की नसले नहीं है दोस्तों मुर्रा बदावरी सूर्थी यह क्या है यह बैस की नसले है दोस् दोस्तों से नंबर का उप्षन बिल्कुल सहीतर हो जाएगा ए और सी सही है अठारा नंबर का प्रेशन है गुणिश्वी पसुदन गण्णा 2012 से 2020 वी पसुदन गण्णा 2019 में राजस्तान में पसुदन की कुल संख्या में परिवर्तन है दोस्तों देखिए जो अभी लेटेस्ट जो पसुदन गण्णा होई थी वो दोस्तों 2012 से 2019 में हुई है तो राजस्तान में पसुदन में अगर मैं बात करूँ तो दोस्तों वर्तमान में कुल पसुदन है वो है 5.68 करोड या आप इसको ऐसे भी बोल सकते हैं दोस्तों 568 लाक भी बोल सकते हैं ठीक है और दोस्तों ये थी 2019 में 2019 में 2019 में जो पसुदन होई थी उसके अंदर कुल पसुदन था यह और मैं बात कर रहा हूं दोस्तों यहां पर 2012 की पसुदन गण्णा की तो इसमें कुल राजस्तान का जो कुल पसुदन था वो था दोस्तों 5.77 करोड इसको आप दोस्तों यह भी लिख सकते हैं 577 लाक ठीक है तो दोस्तों 2012 में कितने थे 577 लाक ठीक है तो दोस्तों 1.66 परतिसत के बराबर है तो यहां पर एक सो एक पॉइंट शाच परतिसत की कमी होई है ठीक है यहां पर सह नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उतरिश में हो जाएगा ठीक है सेकंड ग्रेड में पुछा गया प्रस्थन है आगे देखिए 19 नंबर का प्रस्थन है कौन सा कथन सही नहीं है कौन सा कथन इसमें सही नहीं है वो अपने गया पर बताना है देखिए राट प्रदेश में गोवन्स परमुक पसुदन है बिल्कुल सही बात है ठीक है आगे देखिए मद्दे राजस्तान मालवी पसुदन प्रदेश में सम्मिलित है गलत हो जाएगा दोस्तों ये मालवी जो नसल है ये गाय की नसल है और ये दोस्तों मालवा का जो छेतर है यान तो यह अपना Maddee Rajasthan का तो इसमें कोई लेड़ दे नहीं है मद्दे राजस्तान में अजमेरवाला छेतर आता है और यहां पर आपको सभी को पता है कि गिरगाय की नसल है वो शर्वादिक पाई जाती बैसे पाई आगे देखिए शिरोई जालोर्ट और पाली जिले कांकरेज पसुदन परदेश के भाग है बिल्कुल बात है आगे देखे नागोर पसुदन परदेश बैलो के लिए प्रसिदाइ बिल्कुल सही है तो यहां पर बेनंबर का ओप्शन राइट और तोष्तन की पूछा गिया प्रَच्णियवारल में काक्ता की प्रश्थींव। और बनास काता है जिले के बोगोलिक छेत्र कंक तालुका याद रखना के नाम पर दोस्तों इसका नाम है वह कंकरेज पडा है यह आपको इसमें याद रखना आ है तो यहाँ पर इसमें देखिए दक्शनी पस्जिमी जिला पूछकर कॉन यो सबसे बड़े उन के बाजार के रूप में जाना जाता है तो वो बिकानेर को जाना जाता है राइट आंसर हो जाए गए यहां पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही यह देखें कि मूलिस्तान राजस्तान में माना जाता है राजस्तान में गाए का मूलिस्तान की बात कर रहा हूं तो यहां पर अपना में ईसमें right answer हो जाएगा सह обсन बिल्किल सही थार पारकर नशलर किये पाकिस्तान में वहाइक Ск dif опыт के ये राजस्तान की मूल नसल thrilled नसल यहाँ पर अपना सहन में प्रश्सन पूछा जा चुका है सिंधी में लेवल 2 में आगे देखिए केंद्रिय पसुदन परजिनन फारम कहां परिस्तित है दोस्तों यह सूरत गड़ में है कहां पर है सूरत गड़ में ए नंबर का उप्शन बिल्कुल सही यह भी थर्ड ग्रेड में पुछा गया प्रसन है आगे देखिए पेश्टे डेस पेटिट आगे देखिए निमनांकित में से कौन सा युकम सही रूप से समयलित नहीं है तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा देखिए बेड की नसल है वह दोस्तों बागड़ी और मारवाडी है दोस्तों बिल्कुल सही है बकरी की नसले जमनापरी और जारवाली है तो दोस्तों ये भी बिल्कुल सही है ओट की नसल है वो गौमत और विकानेरी है ये भी बिल्कुल सही है यहाँ पर देखिए गाय हरियानवी मुर्रा ये दोस्तों आप सभी को पताया हरियानवी और मुर्रा है ये क्या है ये भैस क पुछा जा चुका है आगे देखिए नीली करांती निम्न में से किस से समंद रखती है मतस्य उत्पादन सभी को पता हो गए तो राइट आंसर हो जाएगा से नमबर ऑप्शन बिल्कुल सही यह भी देखिए प्रेस्न 2020 में पुछा जा चुका है आगे देखिए पसुगन्ना 2019 के नुसार राजस्तान में देश के कुल पसुदन का भाग था तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मने आपको बता है 10.60 पर तिससत है यह तो ठीक है 10.60 पर तिससत यानि कि से नमबर का उप्शन बिल्कुल सही यह भी प्रेस्न 2020 में पुछा गया है आगे देखिए निमन राजस्तान में तो यहां पर देखिए मालवी मालवी नसल है यह राजस्तान में नहीं है यह मालवा चित्र यानिकि मद्यप्रदेश में है राजस्तान में नहीं है बाकि मग्रा मारवाडी मालपुरा यह तीनों नसलें बेड की यह राजस्तान में है तो यहां पर अपना इस और नाली नसल की जो बेड़ है इसके उन लंबे रेसे का होता है जिसका उपयोग कालीन बनाने के लिए किया जाता है राइट आंसर हो जाएका बैनमबर उप्शन सही यह भी स्कूल लेक्षर दोजार बाइस में पुछा गया प्रस्थन है आगे देखें काकरे नसल अधिकां 2019 का अनुसार राजस्तान की कुल प्रसुदन जन संग्या है दोस्तों अभी मनें आपको बताया 560,000,000 या 5.68 करोड़ भी बोल सकते हैं तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा 560.01,000 तो यहां पर बैनमबर उप्शन बिल्कुल सही यह भी स्कूल लेक्षर के अंद नहां पर बाड़ मेर में पाई जाती है दोस्तों सरवादिक बेड़े हैं बैनमबर का जो उप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उतर इसमें हो जाएगा याद रखना ठीक हैं बेडों में दोस्तों कमी हुई है राजस्तान में 12 पॉइंटे 95 पृतिसत की दोस्तों कमी हुई है और सरवादिक बेड़े हैं वो दोस्तों बाड़ मेर में पाई जाती है बैनमबर उप्शन बिल्कुल सही यह भी इसको लेक्चरर के अंदर पुछा गया प्रसन है 33 नमबर प्रसन है राजस्तान की बीश्वी परसुगंडना के अनुसार निमन में से कौन से जिले में देशियों की संख्या सरवोच त्रिक्ति इस्तान पर है इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें बाड़ मेर तो यहां पर इसमें राइट आंसर नमबर का उप्शन बिल्कुल सही तर हो जाएगा बाड़ मेर ठीक है फोरेस्ट गार्ड एक्जाम 2022 में प हैं किनसञा है बिल्कुल सही है सोनाडी है यह दोस्तो बेट की नसला यह भी बिल्कुल सही है गोममत गाय वेड की नसला नहीं है दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा राठी राठी है यह दोस्तों गाय की नसला है दैनमबर का उप्षन बिल्कुल सही फुरेष्ट राजस्तान में सर्वादिक वैसों की संख्या वाला जिला है तो वह दोस्तों जैपूर दैनमबर का जो अप्षन है वह इसका बिल्कुल सही फुरेष्ट में पुछा गया प्रस्तन है आगे देखिए लंपी डिजीच के कारण स्वास्त समस्या हुई है दोस्तों इसका राइ है मवेशियों को तो यहां पर बै नंबर का उप्षन बिल्कुल सही तरो जाएगा मवेशियों को और मवेशियों में भी गाये को सरवादिक वरेष्ट गाड एक्जाम में पूछा गया प्रस्तन है आगे देखिए निमने में से राजस्तान के कौन से भाग में थार पारकर का गाये पाई जाती है दोस्तों थार पारकर गाये है यह कहां पाई जाती है इसका राइट अंसर हो जाए गई है दोस्तों पस्मी भाग में पाई जाती है से नंबर का उप्षन बिल्कुल सही पस्मी भाग में पाई जाती है खुरेष्ट गाड एक्जाम में प्रस्तन दोस्तों यहां पर देखें फोरेश्ट गाड एक्जाम 2022 में पूछा जा चुका है कांक्रेज नसल है यह दोस्तों दक्षनी पूर्वी मैंने आपको भी थोड़े दिर पहले काफी बार बताया है कि कांक्रेज नसल है यह राजस्तान के अंदर कौन से चेतर में पाई जाती है तो दक्षनी पस्मी छेतर में पाई जाती है तो यह अपना कथनी ही गलत हो जाएगा राठी उत्तर पस्मी राजस्तान में पाई जाती है बिल्कुल सही है थार पारकर पस्मी राजस्तान में पाई जाती है गिर मत्यवर्ती और दक्षनी पूरवी राजस्तान में पाई ज जिले में है सर्वातिक पसुदन की मैं या पर बात कर रहा हूं दोस्तो इसका राइट आँसर में इसमें संपम्बर उप्शन सब्थ ही X CGI पूर्ष्ट काड़् एफ़ प्रेस्थ फ मुन्मित्र पूछागा चुका है आगे देखे गोव्मट और मेवाडी किसकी नसले हैं बताया मैंने आपको अभी थोड़े देर पहले यह उंट की नसले हैं दोस्तों किसकी उंट की नसले हैं राइट आंसर इसमें से नंबर अप्शन से यह भी फोरेश्ट गार्ड में पूछा गया प् बताया मैंने आपको 2019 के अनुसाथ अब दोस्तों इसके अंदर देखिए अब इसके अंदर कि दोस्तों जिसमें ओप्शन देखिए ओप्शन 566.96 लाग दे रखा है और वैसे एक्जेक्ट कितना है तो दोस्तों 568 लाग तो 566.01 लाग यहां पर दे रखा है 566.96 लाग तो ओप्शन में अगर यह है तो यहां पर बैन नंबर का ओप्शन करना है बाकी मैंने आपको भी बताया है 567.01 लाग यहां पर इसका राइट आंसर बै नंबर ओप्शन हो जाएगा आगे देखे रानी खेत रोग किसका सरवादिक सामाण्य रोग है तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएक वो है मुर्गियों में मुर्गियों में होने वाला रोग है दूसतों इरानी के बैनंबर उप्शन बिल्कुल सही पॉरेश्टर एक्जाम में पूचा जा चुका अगे लगे कि नाचना किस की नसले दोस्तों नाचना उंट की नसले यहां पर से का अप्षन राइट रो जागा, पोरिश्टर ठाबॹरे, सुमेलित नहीं है, कोन रहा और यहां पर एक तरफ दूसरी तरफ नसले हैं देख सकते हैं दोस्तों यहां पर ऑप होंट नसले दोस्तों यहां पे देनमबर का उप्षन राइट आंसर हो जागा यह सुमेलित नहीं है असिस्टेंट प्रोफेसर एकजाम में प्रशन पुच्छा दा चुका है आगे देखिए राज्य के किस देले में पक्रियों किसन क्या सरवादिक है बताए बक्री कहां पर है सरवादिक तो दोस्तों ब पालन पॉश्ण करता तो यहां पर इसमें राइट आंसर बेनमबर उप्षन हो जाएगा जयान आजरी कल्चर में पुछा गया प्रशन आगे देखिए सांचोरी नसल के मवेशी पाए जाते हैं सांचोरी नसल के मवेशी दोस्तों जालोर और शिरोई चेतर में पाई जाते लुव राइट आंसर इसमें जहीं पूचा गया पर आगे देखिए के अंदरिया बेढ और उन अनुसंदान के अंदर के कहाँ पर इस्तित पर दोस्तों अविकानागर टॉक में कहां पर है अविकानागर टॉक पर जाएए जयान 2022 में पूचा गया प्रस्तित हैं आगे number का उप्षन बिल्कुल सही चोकला नसल को भारतिय मेरीनों कहते हैं number option बिल्कुल सही next आगे देखिए आपे बेड की खेरी नसल पाई जाती है बेड की खेरी नसल का पाई जाती है दोस्तों ये जोधपुर नागवर और पाली में पाई जाती है इसमें राइट आंसर हो जाएगा यहां पर बैनमबर का उप्षन बिलकुल सही गाई की नसल है लाइब अस्टेंट एक में पुछा है प्रस्थन है अगे देखें गुजरात के गिर्परकार की गाये We'll नसल को राजस्तान में क्या का जाता है गुजरात के गिल्प परकार की गाई कि नसल को राजस्तान में क्या का जाता है तो दोस्तों राजस्तान में रिंडा के नाम जिदानते स्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश् तो दोस्तों एक प्रात्मिक वेवसाय का यह उदारणा है ठीक है यहां पर ए नंबर का उप्शन बिल्कुल से प्रात्मिक वेवसाय था लेब एसिस्टेंट एक्जाम 2022 में पुछा गया प्रस्तन है आगे देखें पसुदन गन्ना 2019 के अनुसार राजस्तान में सरवादिक वैसों की संख्यावाला जिला कुन सा है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें जैपूर बैनंबर उप्शन साही यह लेब एसिस्टेंट में पुछा गया प्रस्तन है आगे देखें सुची फर्स्ट को सुची सेकिंड से स दोसतो बेट की मगर्रा बक्री की नसल तो वक्री की नसल तो सो यह जखराना है और गाये की नसल दोस्तों पुंशी है राटी तो राइट आंसर क्या हो जाएगा दो तीन चारीव है दो तीन चार इसमें सैनंबर का उप्सन बिल्कुल सही के देखिए सुची सेकिंड से सु ऑर हुँं आप देख सकते हैं तो मालवी है वो दोस्तों गोवन्स की सेंसल है बेड़ी की सांटल como नली तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो दाएगा तीन चार दो एक तो यहां पर अपना इसमेर सही उत्र क्या हो दाएगा ए नमबर का उप्शन बिल्कुल से नेक्स्ट आगे देखें आपर दुख्द उत्पादन हेतु गाय की प्रसिद्ध किस्म है तो वह कौन सी है तो व यहां पर अपना इसमेर नमबर का उप्शन बिल्कुल सही उत्र हो जाएगा याद रखना और राटी सरवातिक दूद देने वाली काय की नसल है और इसे राजस्तान की काम देनों भी का जाता है और गिर भी दोस्तों दूद अच्छा देती है दो नोई तो यहां पर देनमबर का उप्शन बिल्कुल सही बेड की नसल है लेव एसिस्टेंड एक्जाम में पुछा गया प्रस्ना है आगे राजस्तान की थार पारकर नसल है किस से जुड़ी है इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों यह गाय की नसला है यहां पर देनमबर का जिला कुंछा है तो इसका राइट अंसर हो जाएगा वो है जैसलमेर न्यूंतम प्रसुगनत्वाला जिल्णा जैसलमेर में है जैसलमेर है कितना 62 टीक है उसके बाद में विकानेर का प्रसुगनत्वा दूस्तों 90 है और 12 का है दूस्तों 110 यह भी आपको याथ रखना एठ जैसलमेर का 62 है तो दय नंबर उप्शन बिल्कुल सही आगे देखिए 20 वी पसुगंड़ना के अनुसार राजस्तान में सर्वाधिक पसुगंडवा वाला जिला तो सर्वाधिक पसुगंडवा वाला जिला है वो है दूंगरपुर याद रखना से नंबर का उप्शन विई ते इसका राइट आन्सर हो जाएगा अठार वी पस्वाधिक पसुगंडवा नंबर 27 है यहां पर आप बा नंबर का उप्शन बिल्कुल सही तरो जाएगा अधर भी पसुगंड़ना होई थी प्रश्वी पशुगंड़ना के अनुसार राजस्तान में पशुगंडव कितना है तो दोस्तों 166 पशुगंड़ना के इसमें राइट आंसर हो जाएगा बैनंबर उप्शन बिल्कुल से अगे देखे पशुदन संख्या के आधार पर राजस्तान का देश में कौन से इस्तान है तो राजस्तान का देश में दोस्तों दित्य इस्तान है राइट आंसर हो जाएगा यहां पर बैनंबर का जो उप्शन है वो इसका बिल्कुल सही पहला है किसका यूपी का यह भी याद रखना है आ गायों की संख्या के अधार पर राजस्तान का देश में कौन सा इसतान है तो दूस्तों छटा में वर्दी की बात की गई है तो दोस्तो वर्ण Keeping के संख्या में 4.41 पृभवन में यानि कि घाय में सहे नंबर का आ मिल्कुल सही तरो जाइगा और कुल पसूरन के अंदर 1.6% की यह यहाद रखताicias इंहां पसूर जाए की बात गाय के संख्या में वर्दी उई है इसमें देखिये राजस्तान में पसुदन संख्या के सम्मंद में गलत कथन को छाटिए, गलत कथन को अपने को यहां पर क्या घरना है, छाटना है, देखें, वर्ष 2012-2011 में उटों की संख्या में 34.69 पर तिसत की कमी हुई है, बिल्कुल स जाएगा और देखिए वर्ष 2012 से 2019 में गायों वैसों को चोड़कर सभी संख्या में कमी दर्च की गई दोस्तों बिल्कुल सही है वर्ष 2012 से 2019 में बैसों की संख्या में सरवादिक वर्दी दर्ज की गई तो दोस्तों ये भी बिल्कुल सही है तो यहां पर अपना इसमें राइट आंसर बै नंबर का उप्शन हो जाए गई क्योंकि यह कथन है यहां पर गलत है आगे देखिए राजस्तान में बीश्वी पसु गणना किस वर्ष संपन हुई तो दोस्तों राइट आ 66% की सभी को बताए तो नेक्स्ट आगे देखिए 2019 की पसु गणना के आदार पर राजस्तान में पसु की संक्या है तो पसु की संक्या पांचोड़ सट लाख है यहां पर अनंबर उप्शन बिल्कुल सही नेक्स्ट है केंद्रिय भेड एवं उन अनुसंदान संस्तान इंऊनर एहां बिल्कुल सही पुलिसियसाई में पुछा गया तो दों यहुद ANYपूर sepodEx पाई शक्यां और यहां पर यहां पर तैनमबर और आप्प्शन ऑль विलकुल सही यह श्यां में में पुछा में प्राइब तो इस्वी सं quin अनुसर राजस्तान में 56.8 million पसुमं के साथ में भारत में अनुसर 1 इसफान प्रया पहले इस दोस्तो युपी सब्सक्राइब देखें को से सुने लिए सब्सक्ति करना है यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें उत्तरपशी में उत्तरपश्ण कर दूस्तों राठी नसल की गाये हैं हो पाई जाती है दक्सिन पुरुम मद्द्वर्ती राजस्तान की गिर नसल की पाई जाती है यहां पर इस साथ के सारे पहले से ही सईस्यों में लिता है तो यहाँ पर A number का option right answer हो जाएगा एक दो तीन चार इसमें चारों ही सही है आगे देखे राजस्तान में मवीशियों की गिर्व नसल के बारे में निम्नलिकित में से कौन सा कथन गलत है बताइए दोस्तो कौन सा कथन गलत है वो अपने को यह आपर बताना है दोस्तों देखें यहां पर देखें दोड़ खेल के लिए पहल का उपयोग किया जाता है बिल्कुल सही है सोराश्टर से उत्पन मानी जाती है बिल्कुल सही है अजमेर में पालन होता है बिल्कुल सही है मालानी के रूप में जाना जाती है गलत हो जाएग गोवन्स की कौन सी नसल है तो यहां पर कांक्रेज है यह गोवन्स की नसल है ठीक है बैस की मुर्रा है बकरी की दोस्तों मालपुरा और बेड की बकरी की मारवाडी बकरी की मारवाडी और दोस्तो बेड की कौन सी मालपुरा तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा दैस है बैए तो यहां पर इसका सही उतर सही नंबर उप्शन बिल्कुल सही आगे देखे निमनलिकित में से कौन सा नसल पसुदन सही समेलित नहीं है पताइए वीडि की बैस गलत हो जाएगा दोस्तों लोही बकरी की नसल है वीडियो एक्जाम सेकंड शिप्ट में पूछा गया प्रस्थन है ए नंबर का उप्शन बिल्कुल सही आगे देखे अदोलिकित राजस्तान के परमुख पसु मेलों वह उनसे समंदित इसकलों में से कौन सा युग पाटन जालावाड में बढ़ता है श्री गोगामेडी पसु मेला नोहर अनमानगट में बढ़ता है श्री बल्देव पसु मेला करो ली यह गलत हो जाएगा दोस्तों यह मेड़ता सिटी नागोर में ठीक है यहाँ पर दैनमबर का उप्शन बिल्कुल सही यह भी वीडियो में पुछा गया प्रशन है अगे देखए सुचिए फस्ट में दौस्टो पसुमेला हैं और सुचि एकजाम में इस्तान दे रखा क्रश्न तीन दो चारे कि यानी कि ए नंबर का उप्षन बिल्कुल सही तर जाएगा आगे देखे 85 नंबर का प्रश्न निम न लिकित्मे कौनसा नसल पासु समेलित नहीं है कौन सा नसल पर समयलित नहीं है देखे वीडियो एक्जाम में यह प्रस्ण है वो पूछा जा चुका है इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं साचोरी है वो गाय की नसल है मेसाना बैंस की नसल है सोनाडी बेट की नसल है खेरी यहाँ पर बकरी बैडरी में है यहां पर से नमबर उप्षन बिल्कुल सई अजमेर आगे देखिए राजस्तान शहकार्य डेडरी फेडरेशन की स्थापना कब की गई दोस्तों यह की गई थी कब तो यह बुनी सो सततर में की गई थी दोस्तों बुनी सो सततर में राइट आंसर वोजाएगाए याँ 2 बेर नंबर ओप्शन बिल्कुल सही next नेक्स्ट आगे देखे निम्नलिकित में से कौन सी एक तो दुस्टों यहां पर देखें मुर रहे मुर रहे हैं यह दोस्तों सबस्ट mimच essa इसका रायट यह अज और हो जाए वहा है मालपुरा बै नंबर का जो और भी पुस्टेबल एकज्व यह प्रस्न पूछा दा चुका है आगे देखिए बाड़मेर का मालानी चेतर किस कोवंस का उत्पत्ति चेतर है दोस्तो राइट आंसर हो जाएगा वो है थार पारकर का बैनमबर ऑप्शन बिल्कुल सही आगे देखिए निम्न में से कौन सी नसल अन्ने से भीन है बताइए क दे रखा है बदावरी अलग दे रखा है बाकि यह तीनों गायों की नसले है यहाँ पर दैनमबर ऑप्शन बिल्कुल सही आगे देखिए निम्न पसुमेला और जिले का कौन सा युग्म समेलित नहीं है देखिए बल्देव पसुमेला नागोर में बढ़ता है साब बिल्क और जुन वॉड़ श्राजस्तान में सर्वाधिक पसूं है तो दोस्तो राजस्तान में सरवाधिक पसू है वह दोस्तो बक्री यहाँ पर इसमें विल्कुल सही आगे देखिए बीस वी पसुम्न गुर्णा 2 маш fs तो राजस्तान में कुल पसुदन है वो कितने हैं दोस्तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 56.8 चपन पॉइंट है आठ है मिलियन तो यहां पर आ नमबर का उप्सन बिल्कुल सही नेक्स्ट आगे देखे चुरू और जुन-जुनो राजस्तान के किस किसम की बेड के लिए परसीद है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है नाली दे नमबर का उप्सन बिल्कुल सही नाली बेड के लिए ठीक है आगे देखे बेड की निमन लिकित मेंसे कौन सी नसल भारत की मेरी नों के रूप में जानी जाती है तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है चोकला यहां पर एनमबर उप्सन सही आगे देखे जकराना किसकी नसल है दोस्तों जकरा अमश्तान के अलवर दोल और बरगपूर जिलों में मेवाती नसल के मवसी ब्हहस और बक्री पाई जाती है जोस्तों बिल्कुल परट है ठीक है यह स्वधी नसल है यह अपना शेकिट नंबर का कथन गलत हो जाएगा यहां पर पहला कथन इसमें सही है ए नंबर का उप्शन इसमें बिल्कुल सहीतर हो जाएगा 99 नंबर प्रस्टन निम्न लिक्षित में से कौन उट की नसल है बताइए तो दोस्तों, ओट की नसल कुन सी है, right answer हो जाएगा, यहां पर नाचना है, वो दोस्तों, ओट की नसल है, right answer, second option हो जाएगा, आगे देखेए, कौन सा यूग में शुमेलित नहीं है, वो अपने को यहां पर बताना है, एक तरफ बेड़ की नसल है, दूस्तरी तरफ चेतर है, दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं जसल मेरी जसल मेरबार में पाई जाती बिलकुल सही तोंको दोसा च्छेतर में पाई जाने वाली बेड़ की नस्ले बिलकुल से यह पुंगल पुंगल कोटा बुंदी जालावाड गलत दे रखाया है दोस्तों पुंगल का जो उत्पतिस्तान है वो विकानेर है ठीक है और यह विकानेर के आसपास चेतर में पाई जाती है तो यहां पर दैन नंबर का उप्शन राइट आंसर हो जागा यह सुमेलित नह रोड करें मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास में जय हिन जय भारत